गाइस स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे से होंगे, मार्केट में सुरक्षित होंगे। बात यहाँ पर करने वाले हम SHIBA INU के बारे में। SHIBA INU ने आप देख पाओगे यहाँ पर हमारी एक रेंज मार्केट का ब्रेकआउट करा है। SHIBA INU का नेक्स्ट पॉसिबल मूव क्या हो सकता है मैं आपको यहाँ पर ही बताने वाला हूँ। गाइस मैं आपको पहले ही बता दूँ कि अगर आप SHIBA INU में इन्वेस्टमेंट करें तो एक लिमिटेड अमाउंट में ही करें, क्योंकि इन दी एंड ये एक मीम कॉइन है और मीम कॉइन यहाँ पर न्यूज़ बेसिस पे पंप होता है और फिर यहाँ पर डंप भी हो जाता है। बेसिकली ये आपका नॉर्मल कॉइन की तरह यहाँ पर नहीं चलता। लाइक आप देख सकते हैं डॉज कॉइन को, आप देख सकते हो SHIBA INU coin को, ये कॉइन पंप करते हैं जब यहाँ पर कोई न्यूज़ेस आती हैं, बुलिश न्यूज़ेस आती हैं, फिर इनमें हाइप क्रिएट होती है, फिर ये पंप पंप करते हुए चले जाते हैं। अदरवाइज़ ये कॉइन यहाँ पर एक साइडवे मार्केट में या ये हल्का सा नीचे ब्रेक डाउन करते रहते हैं कॉइन। तो सिर्फ इतना इन्वेस्टमेंट करें जितना कि आपने अलॉट कर रखा हो एक मीम कॉइन में इन्वेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम अपडेट को। तो उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि मेरा नाम शुभ्रांत है, ये एक टेक्निकल चैनल है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए और भी वीडियोस आती रहेंगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अब SHIBA INU के बारे में। SHIBA INU का करंट प्राइस 1267 के करीब यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। आप यहाँ पर देखोगे SHIBA INU काफ़ी दिन से यहाँ पर, अगर मैं आपको दिखाऊँ तो सत्रह मई से सत्रह मई 2021 से यहाँ पर एक जोन में चल रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर अच्छी बात क्या हुई है कि भाई जोन का आपका हो चुका है ब्रेकआउट, ठीक है, जो कि एक अच्छी बात है। यानी कि ये जो आपका पूरा जोन था ये आपका एक अक्लुमेशन जोन था, यानी कि जहाँ पर आपके वेज कहीं ना कहीं अपनी होल्डिंग कॉइन में बनाते हैं लोअर प्राइसेस पे, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, आप कैसे इसमें एंट्री ले सकते हो, मैं आपको ये बता देता हूँ। करंट प्राइस यहाँ पर 1272 चल रहा है, आप देख सकते हो, क्वालिटी बढ़ा सकते हो, एडवांस कर लीजिए आप वीडियो की ताकि आपको लेवल सारे यहाँ पर दिख जाएँ। वन डे के चार्ट में मैं आपको ले जाऊँ तो कल ही हमें इसका ब्रेकआउट देखने के लिए मिला था, लेकिन जहाँ पर अभी SHIBA INU ट्रेड कर रहा है मेरे हिसाब से यहाँ पर अगर आप एंट्री लेते हो तो आपकी एक गलत एंट्री ये हो सकती है। देखिए मैं SHIBA INU में कहाँ एंट्री लेने वाला हूँ मैं आपको ये बताने वाला हूँ। देखिए जब भी एक रेंज की ब्रेकआउट होता है, आप देख सकते हैं ये एक रेंज है, इसका अगर जब भी ब्रेकआउट होता है तो आप याद रखिए कि प्राइस की मैक्सिमम पॉसिबिलिटी होती है कि वो एक बार रिटेस्ट करने यहाँ तक ज़रूर आए। लेकिन जब एक कॉइन बहुत ही अल्टीमेट बुलिश हो जाता है, न्यूज़ेस आती रहती हैं, तो कई बार क्या होता है यहाँ पर रिटेस्ट करने भी नहीं आता, बीच में से यहाँ से घूम जाता है। तो हम एंट्री कैसे बनाएंगे इसमें, सबसे पहले हम वेट करेंगे कि पहली बात तो यहाँ पर हमारा एक एंट्री जोन यहाँ पर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये एक सेफ एंट्री होगी। दूसरा एंट्री जोन हमारा ये होना चाहिए यहाँ पर, अगर प्राइस बीच में से भी मुड़ जाता है, अल्टीमेट बुलिश होता है प्राइस, तो डेफिनेटली हम कहीं ना कहीं इस कॉइन को मिस ना कर दें, इसलिए हम बीच में भी कई बार इसमें एंट्री बना लेते हैं, ठीक है। तो आप देखोगे ये रेंज मार्केट थी, रेंज मार्केट में आपको पहले बता देता हूँ वन ज़ीरो वन ज़ीरो वन ज़ीरो से हमारी रेंज मार्केट की ऊपर वाली रेंज थी, नीचे वाली जो रेंज हमारी five two five six nine का जो एरिया है, फाइव सेवेंटी आप कह सकते हो। तो ये वाला जो एरिया था वन ज़ीरो वन ज़ीरो का था और ये वाला जो एरिया है ये है आपका फाइव सेवेंटी का। तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो का ये लेवल जो है इसने ब्रेकआउट कर दिया। अब अगर यहाँ पर आपका रिटेस्ट करता है दोबारा से और ग्रीन कैंडल यहाँ पर बना देता है वन ज़ीरो वन ज़ीरो पर, तो डेफिनेटली आप यहाँ पर एक एंट्री ले सकते हो कॉइन में। अदरवाइज जैसे कि मैंने आपको एक दूसरी एंट्री यहाँ पर बताई है कि हम अगर बीच में से कॉइन को उठाना चाहते हैं तो वो कौन सी रेंज हो सकती है कि जहाँ से हम कॉइन को दोबारा से उठा लें, दोबारा से हम कॉइन को यहाँ पर देख लें, ताकि हम मिस ना कर पाएँ अपॉर्चुनिटी को अगर प्राइस यहाँ से भी प्राइस ऊपर चले जाता है। तो वो वाली रेंज कौन सी होगी? वो वाली रेंज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि प्राइस कम से कम आपका वन वन सेवन ज़ीरो के करीब आए तो आप इसमें चाहें तो एक एंट्री बना सकते हो। दूसरी एंट्री आपकी वन ज़ीरो वन ज़ीरो के लेवल पर यहाँ पर हो सकती है इस वाले जोन में, ठीक है। तो आप दो पार्ट में इसमें एंट्री बना सकते हो, ठीक है। स्टॉप लॉस कहाँ रखोगे? मेरे हिसाब से आपको स्टॉप लॉस कहीं इस रेंज मार्केट के नीचे रखना चाहिए, लगभग आपका स्टॉप लॉस 820 के करीब यहाँ पर होना चाहिए। अदरवाइज अगर मार्केट इस वाले एरिया को भी तोड़ देती है तो हम दोबारा से इस रेंज मार्केट में ना घूम जाएं, इसलिए हम पहले ही एग्जिट यहाँ पर कर जाएं। तो इसलिए आपका स्टॉप लॉस होना बहुत ज़रूरी है। आप कैसे इसमें एंट्री बना सकते हो, मैंने आपको जैसे कि बताया। यहाँ पर अभी क्या कर रहा है SHIBA INU, SHIBA INU यहाँ पर एक बुलिश फ्लैग बनाने की कोशिश कर रहा है। आप देखोगे ये एक पैनल, ये एक आपका पोल है और ये आपका एक फ्लैग बनाने की यहाँ पर कोशिश कर रहा है। तो मेरे हिसाब से पहला लेवल आपका कहाँ पर होने वाला है, वन वन सिक्स सिक्स से लेके लगभग आप कह सकते हो वन ज़ीरो नाइन थ्री का, इस वाले जोन में आप पहला जोन इसका एंट्री का बना सकते हो। दूसरा जोन आपका वन ज़ीरो वन ज़ीरो के लेवल पर यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसमें एंट्री बना सकते हो। एग्जिट कहाँ रखोगे आप? देखिए अगर आपकी एंट्री इस जोन में होती है या इस जोन में होती है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि पहला एग्जिट आप रखिए कहाँ पर, लगभग वन सिक्स ज़ीरो थ्री के करीब, क्योंकि मार्केट अगर ऊपर भी जाती है यहाँ पर, ठीक है, तो आपका टी पी वन अचीव हो जाता है। इन एनी केस आपका बिटकॉइन गिर जाता है, बिटकॉइन में कुछ मूवेबिलिटी आ जाती है, बिटकॉइन में कुछ मूवमेंट बियरिश टाइप आ जाती है, तो यहाँ पर आपका जो प्रॉफिट बुक हो जाएगा, ठीक है, उस प्रॉफिट से आप अगर प्राइस यहाँ पर दोबारा से आ जाता है तो आप यहाँ पर दोबारा से री एंट्री बना सकते हो। और अगर नीचे भी प्राइस आ जाता है तो आप दोबारा से उस प्राइस से जो आपने प्रॉफिट बुक करा है उससे आप री एंट्री बना सकते हो, ताकि आपकी एक कॉइन में एवरेजिंग हो जाए, ठीक है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हो तो मैंने कुछ यहाँ पर आपके टारगेट लगा के रखे हैं। मुझे लगता है कि SHIBA INU शायद इन टारगेट्स को यहाँ पर अचीव करेगा। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि हम इस मार्केट को हमेशा हम कॉइन को देखते हैं तो हम देखते हैं कि यार रेंज मार्केट के बाद जब एक कॉइन ब्रेकआउट करता है तो वो बहुत अच्छी पोटेंशियल होता है ऊपर बढ़ने की। तो आपके टारगेट क्या हो सकते हैं मैं आपको बता दूं। पहला टारगेट आपका ये वाला लेवल होने वाला है one zero one six zero eight. दूसरा टारगेट आपका लगभग टू टू थ्री नाइन का लेवल होने वाला है। तीसरा टारगेट आपका लगभग आपका टू सेवन सेवन सिक्स का होने वाला है और चौथा टारगेट जो आपका होने वाला है वो यहाँ पर आपका थ्री फोर सिक्स टू का होने वाला है। तो ये अगर मैं आपको टीपी यहाँ से भी अचीव करके दिखाऊं, यानी कि अगर प्राइस यहाँ से भी आपका ऊपर बढ़ता है, हमारे लेवल से भी प्राइस ऊपर बढ़ता है, तो कितना प्रॉफिट हम इसमें बना सकते हैं। मैं आपको पहले बता दूं कि भाई इसमें पूरा इन्वेस्टमेंट मत करना, क्योंकि ये मीम कॉइन है, मीम कॉइन पे इतना भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर प्राइस आपका यहाँ से भी ऊपर उठ जाता है तो हमारा पहला टारगेट लगभग फोर्टी टू परसेंट का होगा, दूसरा टारगेट हमारा टू एक्स का यानी कि हंड्रेड परसेंट का होगा, तीसरा टारगेट हमारा वन फोर्टी सिक्स परसेंट का होगा और चौथा टारगेट हमारा यहाँ पर you can say कि थ्री एक्स यानी कि दो सौ छः परसेंट का यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारा ये टारगेट होने वाला है। अब प्राइस क्या एक बार में इन्हें फिल कर देगा? मुझे लगता है कि एक बार में इन टारगेट सारे टारगेट को यहाँ पर फिल कर सकता है। प्राइस कैसे जाएगा? देखो प्राइस जाएगा मोस्ट लाइकली ऐसे कि यहाँ से प्राइस उठे, पहले वाले को अचीव करे, दोबारा से नीचे रेंज मार्केट बनाए, फिर प्राइस ऊपर जाए, यानी कि एक हायर हाई हायर हाई बनाते हुए प्राइस ऊपर जाएगा, यानी कि रेंज मार्केट, फिर रेंज मार्केट को तोड़ के फिर नेक्स्ट टीपी की तरफ बढ़ेगा। तो ऐसे यहाँ पर कहीं ना कहीं टारगेट यहाँ पर अचीव करने वाला है, ठीक है। तो ये आपका SHIBA INU की पूरी अपडेट थी। ये अच्छा क्यों लग रहा है? अच्छा इस वक्त मैंने देखो SHIBA INU कभी भी सजेस्ट नहीं करा, लेकिन अब SHIBA INU अच्छा क्यों लग रहा है? क्योंकि इसने रेंज मार्केट में तोड़ के ऊपर की साइड यहाँ पर बढ़ रहा है। अगेन मैं आपको कह रहा हूँ कि भाई मीम कॉइन है, इतना इन्वेस्टमेंट करें जितना आप बियर कर सकते हैं, पूरा इन्वेस्टमेंट मत डाल दें। अगर आप इस कॉइन में पूरा इन्वेस्टमेंट डालते हैं तो मेरे हिसाब से सबसे बेकार, सबसे बेकार ये आपका एक डिसीजन होने वाला है इस मार्केट में। तो कभी भी ऐसा ना करें, हम पूरा इन्वेस्टमेंट पूरा बिटकॉइन में नहीं डालते, पूरा इन्वेस्टमेंट हम इथेरियम में नहीं डालते, तो फिर हम SHIBA INU जैसे कॉइन में कैसे पूरा इन्वेस्टमेंट डाल सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप शॉर्ट टाइम में कुछ प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो भाई पूरा इन्वेस्टमेंट नहीं डालना, कुछ परसेंट आप इन्वेस्टमेंट डाल दो ताकि आपका यहाँ पर रिटर्न अच्छा बन जाए, क्योंकि इसकी अगर हाइप बनती है यहाँ से भी तो फिर ये ऊपर के टारगेट अचीव करने की पॉसिबिलिटी पूरी पूरी यहाँ पर होगी। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को। चैनल आपका ही है, चैनल आप पूरा पूरा सब्सक्राइब करके अपना पूरा सपोर्ट दिखाओ भाई चैनल को, क्योंकि आपके सपोर्ट की पूरी पूरी ज़रूरत है यहाँ पर चैनल में। अगर आप देखोगे अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि मार्केट की सारी अपडेट आपको इस चैनल पर मिल जाती है, सब कुछ आपको यहाँ पर पता चल जाती है। तो गाइस मिस मत करिएगा अपॉर्चुनिटी को। टेलीग्राम का लिंक भी है, वहाँ पर जाके आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो। तो thank you so much guys for joining. और हाँ, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो। धन्यवाद।